सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले एक बार एक शिश्य ने भगवदपाद शंकर को एक सवाल पूछा शद्धा कीम हम लोग भी तो शद्धा शब्द का प्रयोग करते हैं न के इनको इसमें शद्धा है वस्तु में शद्धा होती हैं देवी देवताओं में शद्धा होती हैं बराबर ना लेकिन जब शंकर को यही पूछा गया शंकराचारिय को तो इसमें कोई लोकिक शद्धा की बात नहीं है शिश्य ने सवाल ये किया कि शद्धा किम पहले ये समझाओ शद्धा किसको केते हैं और क्या अप्रतीम जवाब दिया है यदि ये आपको समझ में आजाए तो नहीं तो मुर्खों की कोई कमी नहीं है मैं कहीं बार मेरे शोताओं को कहता हूं कि ये ग्यानी लोग जो ते ने बहुत प्रकान ग्यानी ग्यानी और मुर्ख में कोई भरक नहीं है मतलब है opposite, total लेकिन मुर्ख में और ग्यानी में कोई भरक नहीं है एक तो दोनों किसी की बात सुनते नहीं और मानते नहीं ना किसी की सुनते ना किसी की मानते हैं और दूसरा, दोनों हठीले होते हैं दोनों हठीले, अपनी बात के उपर अडग है मुर्ख में और ज्यानी में कोई फंतर नहीं है ज्यानी मत बनो, विवेकी बनो विवेकी में और ज्यान में बहुत अंतर है तो सवाल भगवतपाद शंकर को ये पूशा गया शद्धा किम तो क्या जवाब दिया है उसने यदा सदगुरो वेदांत वाक्य दिशू विश्वासह साशद्धा आहाँ क्या शब्द बोले ये महापुरुश शद्धा की बात भगवतपाद शंकर ने कैसे करी है कि जब सदगुरु यदा सदगुरो वेदांत वाक्या है देखो ये क्लैरिफिकेशन देखो ये महापुरुशू की बानी जो होती है हम बहुत लाइटली ये चीज ले लेते हैं जैसे हम आपस में हम कई बार बातों करते हैं तो बहुत ज्यादा सामने वाला क्या बोल रहा है उसके उपर हम जोर नहीं देते और हम सुनते भी हैं सुनते हैं इसलिए जवाब देने के लिए समझने के लिए नहीं सुन रहे तुम सामने वाले को पहले तुम बोलो बोलने दो फिर बीच में टुपकना बीच में बोलना ये शिश्ता विरुद्ध है इस मैनरलिजम शब्द है वेदांत वाक्य दिशू गुरु वाक्य तो कुछ भी बोल सकता है बाकि शंक्राचारिय कहें के उनकी और कोई बाते नहीं लोक चर्चा लोक चर्चा न करे तो यदि गुरु भी इधर उदर की बात करे लोक चर्चा करे उसकी कोई वैल्यू नहीं है शंकर तो यह कह रहा है के वेदांत वाक्य दिशू और उसी में भी विश्वास है विश्वास है वेदांत वाक्य गुरु के उपर विश्वास करने से बोले शद्धा का जन्म होता है विश्वास उसी को कहते है जो हमेशा के लिए है जो अटल है जो अचल है जिसको कोई हिला नहीं सकता उसको विश्वास कहते है इम्मूवबल इसको हिला नहीं सकते और इस अचलता में इम्मूवबल जो है जो स्थिर्ता का प्रतीक है विश्वास उसी में से ही श्रद्धा का जन्म होगा